भारत द्वारा भेजे गए चंद्रयान 2 को लेकर कई खुशखबरियाँ सामने आ रही हैं। जी हाँ, भारत के दूसरे मून मिशन पर निकला चंद्रयान 2 धीरे धीरे और सही दिशा की ओर आगे बढ़ रहा है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के अनुसार पृथ्वी की कक्षा में 22 जुलाई को पहुँचने वाले चंद्रयान 2 की बुधवार को पहली बार सफलतापूर्वक कक्षा बदली गई है। चंद्रयान 2 को पृथ्वी की अगली कक्षा में पहुँचा दिया गया है। कक्षा परिवर्तन के दौरान अंतरिक्ष यान को दूसरी ऊँची कक्षा में स्थापित किया जाता है। इसरो ने बताया कि कक्षा परिवर्तन की यह प्रक्रिया बुधवार को दिन के दो बजकर बावन मिनट पर पूरी हुई। अंतरिक्ष एजेंसी का कहना है कि चंद्रमा की तरफ़ रवाना होने से पहले पृथ्वी का चक्कर लगा रहा चंद्रयान 2 6 अगस्त तक चार बार अपनी कक्षा बदलेगा। अब 26 जुलाई को तड़के एक बजकर नौ मिनट पर चंद्रयान 2 की कक्षा दूसरी बार बदली जाएगी। इसरो ने बताया कि तय कार्यक्रम के मुताबिक 20 अगस्त तक चंद्रयान 2 चंद्रमा की कक्षा में पहुंचेगा, जबकि 7 सितंबर को रोवर प्रज्ञान चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग करेगा। इसरो का यह भी कहना है कि लॉन्च के बाद चंद्रयान 2 को पृथ्वी से कम दूरी वाले कक्ष में 170 किलोमीटर पर स्थापित किया गया था। बुधवार को सफलतापूर्वक इसकी कक्षा बढ़ाई गई और इसे पृथ्वी की कक्षा में 230 किलोमीटर पर स्थापित कर दिया गया। 14 अगस्त तक चंद्रयान 2 चंद्रमा के करीब वाले कक्ष में पहुँच जाएगा, जहाँ से उसे 20 अगस्त तक चंद्रमा के कक्ष में प्रवेश कराया जाएगा। पृथ्वी से अपनी रवानगी के 48वें दिन चंद्रयान 2 चंद्रमा की सतह पर उतरेगा। अब सवाल यह भी कहा जा रहा है कि भविष्य में युद्ध मैदानों में नहीं होंगे और न ही इनमें बंदूक और तोपों का इस्तेमाल होगा। आने वाले दिनों की जंग अंतरिक्ष में लड़ी जाएगी। विशुद्ध तकनीक और उपग्रह आधारित इस जंग में जो विजेता होगा वही दुनिया पर हुकूमत करेगा। स्पेस वार यानी अंतरिक्ष में जंग के लिए खुद को तैयार करने के लिए तमाम देश तेजी से जुटे हैं। इस तैयारी में भारत भी आगे बढ़ गया है। भारत इस आशय का इंडिया स्पेस एक्स नामक दो दिवसीय युद्धाभ्यास आज यानी 25 जुलाई से शुरू कर रहा है, जिसमें देश के तीनों सेनाएँ और मशहूर वैज्ञानिक शामिल होंगे। ऑपरेशन शक्ति का मतलब यह है कि इसी साल 27 मार्च को भारत ने अपने एक सक्रिय सैटेलाइट को धरती से मिसाइल से दाग कर मार गिराया था। इसे एंटी सैटेलाइट वीपन एसेट कहा गया। इस सफल ऑपरेशन ने भारत को स्पेस वार करने में सक्षम देशों के बराबर खड़ा कर दिया था। अंतरिक्ष में मौजूद किसी भी सैटेलाइट को मार गिराने की क्षमता भारत सहित चार देशों के पास ही है। ये है अमेरिका, रूस, चीन और भारत। सबसे बड़ी बात यह है कि कोई भी नई तकनीक की खोज के साथ उसे कैसे खत्म किया जा सकता है, यह बात भी वैज्ञानिकों दिमाग में आती है। लिहाजा अंतरिक्ष में चक्कर काट रहे किसी सैटेलाइट को नष्ट करने का विचार अमेरिकी वैज्ञानिकों के पास स्पुतनिक को छोड़ने के एक साल बाद यानी उन्नीस सौ अट्ठावन में आ गया था। तभी इसने पहला एसेट परीक्षण किया, लेकिन विफलता हाथ लगी। शीत युद्ध के दौरान अमेरिका और तत्कालीन सोवियत संघ ने यह तकनीक विकसित की।
और उसके बाद अमेरिका इसमें बहुत आगे बढ़ गया। अमेरिका ने तो ऐसे एंटी सैटेलाइट वेपन या मिसाइल तैयार कर लिए जिससे लड़ाकू विमानों से भी दागा जा सकता है। इसमें परमाणु मिसाइलें भी शामिल है। चीन ने अपना पहला एसेट प्रक्षेपण 2007 में अंजाम दिया। सबसे बड़ी बात यह कि चार देशों के पास यह क्षमता है कि वे अंतरिक्ष में चक्कर काट रहे किसी भी देश को सैटेलाइट को पल भर में तबाह कर दें, लेकिन अब तक किसी ने ऐसा नहीं किया है। सुरक्षा विशेषज्ञ मानते हैं कि चारों देश परमाणु हथियारों से लैस हैं। अगर भूल से भी ऐसी कोई घटना होती है तो दुनिया के सामने बहुत भयावह स्थिति होगी। सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे रोजमर्रा के ज्यादातर काम आज सैटेलाइट के बूते चल रहे हैं। आवागमन हो, संचार हो, मौसम हो, मनोरंजन, सैन्य गतिविधियां भी इसी सैटेलाइट पर आश्रित है। ऐसे में दुश्मन देश के सैटेलाइट को निशाना बनाकर उसे घुटने टेकने पर विवश किया जा सकता है। उसके लड़ाकू विमान, युद्धपोत, मिसाइल, जखीरा सबके सब खड़े रह जाएंगे और वह उनका इस्तेमाल नहीं कर सकेगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.